हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे ये जो घर बना हुआ है और ये ज़मीन है यहाँ से इधर से वहाँ तक, उसको देखेंगे कितना एरिया में बना हुआ है। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों आप देखते हैं ये ज़मीन कितना है, ये घर बना हुआ है। और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ से जैसे वो दीवार के बाहर से और वहाँ तक बावन फीट है और इसका चौड़ाई है यहाँ से इधर यहाँ तक ये इक्कीस फीट है। और एक चीज़ आप लोग ध्यान दीजिएगा, जैसे एक दो मामले में ऐसा होता है बहुत जगह, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये बाउंड्री हुआ है, तो यहाँ से वो बाउंड्री तक यानी बाहर से बाहर आपका नापी होगा ज़मीन। और बहुत जगह देखते हैं कि अंदर नापते हैं यहाँ से बाउंड्री होने के बाद इधर अंदर से नापी होता है कभी कभी, तो ज़मीन कम पड़ता है, तो बोलते हैं कि हमको कम ज़मीन मिला। तो ऐसे नहीं है, आपको अपना ही ज़मीन पे बाउंड्री करना होगा। जैसे यहाँ से है तो अपना ही ज़मीन में पाँच इंची कीजिए या दस इंची कीजिए, वो अपना ही ज़मीन में बाउंड्री करना होगा, वो बाउंड्री अलग से नहीं होगा, जितना आप लीजिएगा उसी पर बाउंड्री होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये घर बना हुआ है, ये इसका जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक इक्कीस फीट है और वहाँ से यहाँ तक ये बाईस फीट है, यानी कि ये चार सौ बासठ स्क्वायर फीट में बना हुआ है बाहर बाहर। और इसका रूम का साइज देखते हैं, जैसे कि ये इसका रूम का साइज है, इधर चौड़ाई है साढ़े नौ फीट और इधर से है साढ़े दस फीट। और ये इधर छज्जा दिया हुआ है और इधर ये खिड़की है। इधर ये लोग का जगह नहीं है पीछे साइड, इधर आप लोग देख सकते हैं इधर जगह नहीं है, लेकिन इधर छज्जा दिया हुआ है। खैर कोई बात नहीं, ये लोग का अपना मामला है। तो और इसमें दूसरा रूम में चलते हैं, देखते हैं इसमें क्या है। इधर ये भी सेम साइज है, वहाँ से यहाँ तक साढ़े नौ फीट है और वहाँ से यहाँ ये साढ़े दस फीट है। ये अंदर अंदर है और इसमें भी एक छज्जा है, ये खिड़की है। और अधिकतर घर में देखते हैं बनाते हैं तो ये वाला छज्जा जो है ये इस पे रहता है, ये दीवार पे जिधर से हम लोग घुसते हैं। और इधर ये हॉल है और ये किचन शायद बनेगा, जैसे कि यहाँ दीवार के लिए दिया गया है। लेकिन टाइबीम को अगर किचन उधर बनता तो वहाँ देने से ठीक था, जैसे कि वहाँ देख सकते हैं वहाँ से यहाँ तक, लेकिन खैर कोई बात नहीं। और इधर एक बोरिंग हुआ है, तो घर के अंदर करा सकते हैं बोरिंग, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन घर बनने से पहले बोरिंग कराना होगा। और अगर आप छत ढालते हैं तो यहाँ एक छेदा छोड़ना होगा छत पर। क्या होता है कि कभी-कभी ख़राब हो जाता है और छत थोड़ा नीचे रहता है तो पाइप उप निकालने में, काम करने में दिक्कत होता है। तो ये चीज़ आप ध्यान दे सकते हैं। तो ये चार सौ बासठ स्क्वायर फीट में बना हुआ है। आज का वीडियो बनाने का मकसद मेरा ये है कि अगर बहुत कोई क्या होता है कि कम बजट रहता है उनके पास तो आ, कम ज़मीन लेना चाहते हैं। जैसे कि एक डिसमिल ज़मीन में कितना होता है तो उनको ये आइडिया नहीं रहता है कि एक डिसमिल ज़मीन कितना होगा। तो, तो आप लोग देख सकते हैं अगर आप एक डिसमिल ज़मीन लेते हैं तो ये एक रूम बन जाएगा या दो रूम बन जाएगा दो रूम आराम से नौ बाई दस का बन जाएगा और ये एक हॉल बन जाएगा। इधर किचन बना सकते हैं इधर छोटा सा बाथरूम भी बना सकते हैं अगर सिर्फ एक ही डिसमिल आपके पास है तो। ये हॉल बन सकता है, बोरिंग अंदर हो सकता है आराम से। और इधर बहुत जगह देखते हैं घर के अंदर ही सेफ्टी टंकी बन जाता है, बहुत कम जगह रहता है तो। और बहुत ऐसा होता है उससे कोई दिक्कत नहीं होता है। जैसे कि यहाँ आप लोग देख सकते हैं, या तो उधर अगर बोरिंग इधर नहीं है तो इधर, अगर वास्तु के हिसाब से छोटा जगह में वास्तु देखने से तो फिर नहीं हो पाएगा। तो आपका बजट कम है, अगर आप सोच रहे हैं कि हम एक डिसमिल ज़मीन लेके घर बनवाएं तो आप ये घर को देख सकते हैं। आज का मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आप लोग एक एक डिसमिल ज़मीन में कितना बड़ा होता है जगह और कितना बड़ा घर बन सकता है उसको दिखाने का है। तो हम ये दिखाना चाह रहे हैं कि आप लोग देखिए, ये है चार सौ बासठ स्क्वायर फीट में घर बना हुआ है और एक डिसमिल में होता है चार सौ पैंतीस स्क्वायर फीट। तो देखते हैं कि एक डिसमिल घर में अगर मान के चलते हैं इसको पूरा बनाना है, जितना ये बना हुआ है तो कितना खर्चा आएगा, यानी कि जो बना हुआ है इसमें कितना खर्चा आया है। तो इसमें बालू लगा पाँच ट्रक, जो कि पच्चीस हज़ार रुपया का आया, यहाँ पाँच हज़ार पर ट्रक आता है। और गिट्टी एक ट्रक आठ हज़ार रुपया और सात हज़ार पीस ईंट लगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये बंगला भट्टा का ईंट है। यहाँ कम बजट में घर बनता है तो अधिकतर देखते हैं कि ये बंगला भट्टा ही लगाता है इधर, और जिनका बजट ज़्यादा रहता है वो चिमनी भट्टा का एक नंबर ईंट लगाते हैं। खैर ये भी उतना ख़राब नहीं रहता है, ठीक रहता है। और और इसमें छड़ जो आया था, जैसे कि उसमें लगा हुआ है, ये बारह एम एम का लगा हुआ है, और ये लिंटन में दिया गया है आठ एम एम का, और टाइबिंग में दिया हुआ है दस एम एम का। और इसमें रिंग, तार और सब मिला के पाँच सौ के जी टोटल हुआ, जिसका कि पैंतीस पैंतीस हज़ार रुपया हुआ। और सीमेंट आया था पचपन से साठ बैग, जिसका कि पच्चीस हज़ार रुपया हुआ। लेबर चार्ज हुआ था चालीस हज़ार रुपये इसको बनाने में, जिसमें कि फाउंडेशन से लेकर अभी तक जितना बना हुआ है इसमें चालीस हज़ार रुपया लग गया। जिसमें कॉन्ट्रैक्टर के इसमें प्रॉफिट नहीं है। अगर आप कॉन्ट्रैक्टर को देते हैं तो थोड़ा ज़्यादा लग सकता है, लेकिन इसमें टोटल एक लाख छियासठ हज़ार रुपया इतना ही बनाने में हुआ है। जैसे कि आप इसका कंडीशन देख सकते हैं।
ये एक डिसमिल ज़मीन पर ही बना हुआ है और एक लाख छियासठ हज़ार रुपया लग गया और हम लोग चार हज़ार, पाँच हज़ार और जोड़ देते हैं, जिसमें कि रस्सी वगैरह या तो बाँस उस लेके आना पड़ता है। तो मान के चलते हैं एक लाख सत्तर हज़ार रुपया इतना ही बनाने में लग गया अभी तक। आप लोग देख सकते हैं, अगर आपका बजट कम है तो आपको सोच रहे होंगे कि हम एक डिसमिल ज़मीन लेके घर बनवाएँ तो एक एक डिसमिल ज़मीन इतना बड़ा होता है। लेकिन आपको इधर सामने की ओर जगह नहीं मिलेगा, ना साइड में मिलेगा जगह नहीं छोड़ सकते हैं इतना बड़ा जगह में एक डिसमिल। हाँ तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको कुछ हेल्प होगा इस वीडियो से। अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी दूसरे साइट पर। चलिए मस्त रहिए, लाइफ एंजॉय कीजिए।